ये वीडियो सिर्फ इंफोमेशन परपस के लिए है के प्रीमियर हेल्थ इंशॉरेंस पॉलसी का डिटेल जानते हैं यह प्लान आपको इंडिवीजूल और फैमिली फ्लोटर दोनों ही कैटेगरी में मिल जाता है पॉलसी टम है एक साल दो साल तीन साल का एंट्री एज लिमिट जो आपको मिलती है 18 साल से लेकर के 65 साल का एंट् तम 25 साल अब जो प्री मेडिकल एक्सपेंसिज होते हैं अगर आपने अपना मेडिकल रिपोर्ट सब्मिट किया और कंपनी एगरी हो गई आपको पॉलसी देने के लिए तो उसका 50 प्रतिशत तक का जो कॉस्त है वो तो कंपनी खुद वेवफ कर लेगी और आप लोग जान 405 है वह आपको अंडर दर कवर जो इस प्लान में आपको लिस्टेड मिल जाते हैं इसी के साथ में सेकंड उपीनियन सेकंड उपीनियन की जरुवत पढ़ती है जब कोई क्रिटिकल इल्नेस हमें हो जाए या कोई मेजर इंजरी हो जाए तो एक साल में पर पॉलिसी जो सरजन के साथ में स्पेशलिस के साथ में उसको सेकंड उपीनियन बोलेंगे वो अंडर दर कवर आपको मिल जाएगा और्गन डॉनर एक्सपेंसिस जो है वो इन पेशन्ट हॉस्पिटलाइशन आपको अंडर दर कवर मिलेंगे तूवाट दा ओर्गन हार्वास्टिंग ठी वो भी अंडर दर कवर आपको मिलता है डाक्टर की साला के अनुसार जब घर पे ही ट्रीटमेंट किया जाए उसको डॉमिसलरी होस्पिटलाइशन बोलते हैं वो भी आपको अंडर दर कवर मिल जाता है अगर होस्पिटल में रूम वगेरा एड्मिट होने पे नहीं मिल पा कोई एटलीस दस दिन के लिए वो हस्पिटल में एड्मिट है तो ऐसे में एक एक लंब सम कैष अमाउंट यहां पर मिलता है कंपनी की तरफ से उसे कॉंविलेंस बेनिविट बोलते हैं और जब लंबे समय तक हॉस्पिटल में एड्मिट होते हैं तो उसके बाद में नर्स आपके जो उसकी विजिट होगी जो रेल का टिकेट है या एकोनिमी क्लास का एयर टिकेट है वो अंटर दा कवर आ जाएगा उसका एक्सपेंस इस रोड और एयर एम्बुलेंस दोनों ही आपको अंटर दा कवर मिलती है डिपेंड करेगा कि कौन सा कितना समर शॉट है उसी के संबंदित कुछ कैस्ट वैल्यू जो है मिलता है कैस्ट वेनिफिट अब इस प्लान में आपको जैसे मैंने काता तीन वैरियंट है तो इसमें आपको वैरियंट एडिट सर्वेसिस भी मिल जाती है जैसे आल्लाइन कस्टोमर प्रफाइल हो गया डॉक्टर डारेक्टरी कर सकते हो दो डिलेवरी ही अंडर दा कवर आएंगे उसके साथ न्यूबॉण बेबी और जो मैटरिनिटे एक्सपेंसे जो आप लिमिट लोगे उसी के अनुसार न्यूबन बेबी अंडर दा कवर आएगा और उसका वन एयर का वेक्षिनेशन में एक लिमिट होता है वो भी एक्सिडेंटल दैथ और टोटल पर्मनेंट डिसिबिलिटी अंडर दकबर आती है एन्वन हेल्ट चेकप मतलब सालाना जो पॉलिसी आप रिनू कराएंगे क्लेम हो या ना हो फरक नहीं पड़ता आपको एन्वन हेल्ट चेकप मिल जाएंगे बशरते उमर 18 साल की होनी चाहि ये सबी टेस्टेज आपको अंडर दकबर मिल जाएंगे इन नेटवर्क हॉस्पिटल जोंगे वहाँ पर वेटिंग पीरिड की बात करें तो 30 दिन का है फर्स्ट हॉस्पिटलाइशन पर वेटिंग पीरिड प्री स्पैसिफाइलनेस पर 24 महीने का वेटिंग पीरिड आप को मिलता है बाकी आपको पता ही है कि जोन वाइज आजकल को पी भी हमें देखने के लिए मिलता है जोन टू में कोई रहता है और जोन वन में जाएगा ट्रीटमेंट कराने तो 10 प्रतिशत का कोपे है जोन थ्री में कोई रहता है जोन टू में जाकर ट्रीटमेंट कराएगा तो 10 प्रतिशत का कोपे यहां पे लगेगा बाकी आपको जो maternity expenses हैं उस पे भी आपको 36 महीने का waiting period देखने के लिए मिलता है pre-existing disease पे waiting period तो है कितना है यह policy wording में clear हमें पढ़ने के लिए नहीं मिला आपने इस plan के वारे में information भी मागी थी फिर जब मैंने आपसे पूचा तो आपने अपना भरोसा भी दिखाया उसके लिए मैं आपका आभारी रहूंगा एक चीज़ खुद भी समझें दूसरों को भी समझाएं कि insurance एक protection है और protection कभी अदूरी नहीं लेते बहुत बहुत धन्यवाद